नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जो पंचायती प्रणाली है उसके अंदर सरपंच-पतिवाद क्या होता है। आपने एक सीरीज देखी होगी पंचायत करके, ये मुझे याद नहीं है अमेज़न के ऊपर आई थी या कौन से ओटीटी प्लेटफॉर्म के ऊपर आई थी। तो इस वेब सीरीज़ के अंदर आपने देखा होगा कि जो सरपंच होता है एक्चुअल में एक औरत होती है, लेकिन चल किसकी रही होती है, उनके पति देव की जो है वो चल रही होती है। तो अब हम इसको डिटेल में कवर करने वाले हैं कि सरपंच-पतिवाद की जो परिभाषा है वो निकल कर कैसे आई और ये चर्चा में अभी हाल फिलहाल में क्यों आई हुई है। क्लियर? तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक NGO है, उस NGO का नाम है मुंडोना ग्रामीण विकास फाउंडेशन। एक NGO है। इस NGO ने क्या किया, जो भारत का Supreme Court है उसकी तरफ अपना मुंह किया, यानी रुख किया, इस बात को लेकर कि जो आपकी जो पंचायत प्रणाली है उसके अंदर सरपंच-पतिवाद का जो है वो मामला काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है। हालांकि Supreme Court ने बोला कि ये जो चीज़ है आप हमारे सामने लेकर आ रहे हो, इससे पहले आप एक काम करिए ना, आप पंचायती राज मंत्रालय को संपर्क करिए, वहाँ आप वहाँ पर जाके अपनी शिकायत दर्ज कराइए। और साथ ही Supreme Court ने सरकार को कहा कि सरकार जो है वो महिला सशक्तिकरण और उनके आरक्षण के उद्देश्यों को लागू करने के लिए उचित कार्रवाई करने का भी आग्रह किया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम समझते हैं कि जो ये ग्रामीण, ये मुंडोना ग्रामीण विकास फाउंडेशन जो ये NGO है, इसने ये सरपंच-पतिवाद की परिभाषा कहाँ से निकाली, इसका मतलब क्या होता है, सब अब स्टार्ट करते हैं। अब अपना सरपंच-पतिवाद क्या होता है। देखिए, सरपंच-पतिवाद एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग उस स्थिति यानी उस सिचुएशन को डिफाइन करने के लिए किया जाता है जहां पर जो पुरुष है वो सरपंच पति या सरपंच देवर या प्रधान पति आदि के रूप में कार्य करते हैं। अब ये तो कार्य करते हैं, लेकिन सरपंच चुना किसको जाता है? देखिए, जो पंचायती व्यवस्था है हमारे देश में, वहां पर जो सरपंच या फिर प्रधान के रूप में जो चयनित है वो महिला है। अब महिला जो है अपना काम, देखिए उस महिला को तो बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा, निकलने नहीं दिया जा रहा, तो जो वास्तविक राजनीतिक और निर्णायक शक्ति किसके पास होनी चाहिए थी, उस महिलाओं के पास होनी चाहिए थी, लेकिन महिलाओं के पास ना होकर वो किसके पास चली जाती है, सरपंच देवर के पास या सरपंच पति के पास। तभी तो मैंने आप लोगों के लिए सबसे पहले वो इमेज मैं लेकर आया जहां पर आपने वो पंचायत करके वेब सीरीज होगी, तो वहां पर आपको ये बहुत क्लियरली उदाहरण देखने को मिलेगा कैसे एक आदमी जो है वो अपनी वाइफ के नाम का यानी उनके सरपंच का नाम का फायदा उठाते हुए कैसे काम कर रहा है, यानी इन्फ्लुएंस कर रहा है लोगों को कि अगर तुमने मेरा ये काम नहीं किया तो वो साइन नहीं करके देगी आगे। तो ये सब चीज़ें हमें उस वेब सीरीज में भी देखने को मिलती है। हालांकि वो सब चीज़ें जो है वो ग्राउंड लेवल पे होती हैं, तभी वो आपके सामने, देखिए कोई भी वेब सीरीज़ या फिर टीवी में कोई मूवी आप देखते हैं, कोई भी मूवी हॉल थिएटर में आप जाके देखते हैं, तो वो हमारे ही समाज से निकली हुई कहानियाँ होती हैं, जहाँ पर लगभग वैसा ही चीज़ों को दिखाया जाता है, जैसे कि पंचायत में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना, कहीं कहेंगे अरे ऐसा नहीं होता, एक्चुअल में होता है कि सरपंच पति, अब एक्चुअल में सरपंच कौन है? महिला, लेकिन महिला की ना चलते हुए किसकी चलेगी? उसके पति की। लोग काम किसके पास करवाने आएंगे? उसके पति के पास या उसके देवर के पास, वहां पर वो काम करवाने आते हैं। अब सरपंच-पतिवाद की जो अवधारणा है पंचायतों में महिला आरक्षण की जो भावना और उद्देश्य को कमजोर करती है। देखिए अब सरपंच-पतिवाद की जो अवधारणा समझ में आया ना, सरपंच-पतिवाद क्या होता है। अब ये जो डेफिनेशन निकल कर आई है वो पंचायतों में जो महिला के लिए जो रिजर्वेशन रखी गई है कि भाई उनको आगे लेकर आएंगे, उनको वुमेन एम्पावरमेंट वहाँ पे करेंगे। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अधिनियम के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में जो महिलाओं को सशक्त करने के लिए लोकतंत्र में प्रतिनिधित्व के माध्यम से उनकी सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार करने के लिए जो पेश किया गया था, वहां पर आरक्षण दिया गया था कि भाई तैंतीस प्रतिशत महिलाओं के लिए यहाँ पर सीटें जो है वो रिजर्व रखी जाएं। वो सब चीज़ें जो की गई थी वो एक तरीके से व्यर्थ जा रही हैं। व्यर्थ क्यों जा रही है? क्योंकि देखिए काम करना था महिलाओं के लिए, महिलाओं को आगे आके लेके आना था, उनकी सामाजिक यानी उनकी सोशल, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन में सुधार लाना था, वो हो नहीं पा रही। वो हो क्यों नहीं पा रही? क्योंकि वो महिला जो है आपने उसको सरपंच तो बना दिया, लेकिन अब वो आगे निकल के नहीं आ रही है। आगे निकल के नहीं आ रही तो उसकी जगह पे काम कौन कर रहा है? उनके पतिदेव जी जो है वो काम कर रहे हैं। अब वो अपने पतिदेव के खिलाफ तो जा नहीं सकती, जैसा काम कहा गया है वो वैसा चुपचाप कर देती हैं। आप देखिए सर, गवर्नमेंट ने तो पॉलिसी बहुत अच्छी निकाली कि महिलाओं को हम जो है empower करेंगे। अब empower करेंगे, एक्चुअल में ग्राउंड लेवल पे वो वर्क जो है वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मुश्किल जहां पर हम देखते हैं जो पति देव हैं या देवर हैं, वहां पर वो क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस कर लेते हैं अपनी भाभी या अपनी पत्नी जी को कि भैया आप घर पे रहिए, आप आगे मत जाइए, आपने इलेक्शन लड़ने थे लड़ लिया, आप एक डमी एक तरीके से कैंडिडेट हैं, आपने वो जीत लिया, आप घर पे रहिए, आपकी पावर का यूज़ जो है हम कर लेंगे। अब सरपंच-पतिवाद महिलाओं के संवैधानिक अधिकारों और सम्मान का भी उल्लंघन करता है। अब संवैधानिक अधिकारों का और सम्मान का कैसे? भाई आपके सामने देखेंगे कि जो जमीनी स्तर पर राजनीतिक में बेपर्दा महिला, बेपर्दा पत्नी और बहुओं तक ही सीमित रह जाती है। जैसे मैंने कहा कि आ, उन्होंने इलेक्शन तो जीत लिया, इलेक्शन जीतने के बाद जो उनको सम्मान, जो एक अधिकार, जो संवैधानिक अधिकार दिए गए हैं, उन सब का उल्लंघन किया जा रहा है कि भाई एक राइट्स है, डिग्निटी ऑफ वुमेन होनी चाहिए कि भाई एक महिला आगे निकल कर आ रही है, उसका भी एक सम्मान है, उसके काम करने, उसको काम करना है, उन चीज़ों को संभालना है, उन सब चीज़ों को उसको जानना है, सरकार ने मौका दिया है, अपॉर्चुनिटी दी है, उसका सबका फ़ायदा उठाना है। तो वो सब चीज़ें ना करते हुए उसको सिर्फ घर तक ही रख दिया जाता है। भाई इलेक्शन का टाइम आया, आपने देखा होगा कि इलेक्शन में एक टाइम ऐसा होता है, आप गांव में देखते होंगे पंचायत में कि अब जो है महिला ही जो है वहाँ पर क्या होगी, सरपंच चुनी जाएगी। जब महिला ही सरपंच चुनी जाती है तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो पहले कोई पुरुष सरपंच रहा होगा तो उसकी पत्नी जो है वहाँ पर वो सरपंच बन के आ जाती है। अब वो इन्फ्लुएंस जो होता है वो उसके पति का होता है। एक्चुअल में महिला तो कुछ काम किया नहीं, क्योंकि करने नहीं दिया जाता है वहाँ पर। परिणाम स्वरूप क्या होता है, वे अपने एक तरीके से जो उनकी स्वायत्ता है, उनकी वो, मतलब किसी मामले में, सार्वजनिक मामले में जो स्वायत्ता है, उन सबको, उन सबका जो प्रभाव है वो खो देते हैं। सरपंच-पतिवाद जो है वो स्थानीय स्तर पर शासन और सेवा वितरण की गुणवत्ता और प्रभावशीलता को प्रभावित करता है। अब भाई कोई महिला है, उसको अपने ढंग से काम करना है, लेकिन ढंग से काम ना करके वहाँ पर उनके परिवार वाले बीच में आ रहे हैं, तो उनकी जो एक क्वालिटी है, इन्फ्लुएंस है, उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। इससे भ्रष्टाचार और धन का दुरुपयोग भी होता है। ये सारी चीज़ें जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे बहुत सीरियस इशू लगा कि इसको लाना चाहिए, इसलिए आपके सामने ये लेकर भी आया हूँ। अब इससे निपटने में क्या-क्या चुनौतियाँ आती हैं? देखिए, एक आप देखते हैं हमारे समाज में जो पितृसत्तात्मक पितृसत्तात्मक एक आ, हमारे देश में बोलने को बोला जाता है कि पेट्रियार्कल सोसाइटी है, यहाँ पर पुरुषों के चलते पुरुष पुरुष प्रधान है। तो वहाँ पर जो महिला है वो उसकी भागीदारी या उसके एम्पावरमेंट में एक तरीके से रोड़ा अटती है। अब एक महिला, जैसे मैंने कहा, अब वो सरपंच बन गई, लेकिन वो अब रहेगी तो अपने पति के इन्फ्लुएंस में, अब वो अपने पति के खिलाफ जाएगी नहीं, जाएगी नहीं तो क्या होगा, वो अपना काम सही से नहीं कर पाएगी, काम सही से नहीं कर पाएगी तो वहाँ पर उसकी एम्पावरमेंट नहीं हुई। तो ये सब चीज़ें चुनौतियाँ हमें देखने को मिलती हैं। एक और चीज़ होती है, आपने देखा होगा कि जो महिलाएँ होती हैं वो ऑब्वियसली दंगे होना, <laughs> आप यहाँ पे देखेंगे राजनीतिक हस्तक्षेप हो गया या फिर जो पार्टी होती है उनका हस्तक्षेप, दबाव, हिंसा, इन सब का विरोध करने वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाती हैं। तो ये एक चुनौती हमारे सामने आती है। दूसरी, एक जो गरीबी है, अशिक्षा है और एक जो मोबिलिटी है, लैक ऑफ मोबिलिटी है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर या जाना, वहाँ पर लोगों से बातचीत करना, साथ ही साथ सोशल और फाइनेंशियल जो डिफ़िकल्टीज हैं, जो रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटी तक महिलाओं की जो पहुँच है उनको लिमिटेड कर देती हैं। तो ये एक सबसे बड़ी समस्या हमारे सामने निकल कर आई है। एक तो ऑब्वियसली वो गरीब है, उनके पास नॉलेज नहीं है, कैसे वो बात करनी है, कैसे उन चीज़ों का अपनी पावर का यूज़ करना है, इन सब चीज़ों का अभाव होने के कारण क्या होता है कि महिलाएँ अपनी फुल कैपेसिटी से वर्क नहीं कर पाती। अब एक ये इशू भी हमारे सामने निकल कर आता है कि महिलाएँ जो हैं वो देखिए ऑब्वियसली वो घरेलू जिम्मेदारियों को भी निभाएँगी, सार्वजनिक भूमिकाओं को भी संतुलित करने का यानी उनको बैलेंस करने की कोशिश करेंगी। ये दो दो काम करने पर उनकी उनकी हेल्थ पर देखिए कितना ज़्यादा असर पड़ता है। तो ये सब प्रॉब्लम जो है वो आ रही है सरपंच-पतिवाद को निपटाने में, उनको दूर करने में। अब पीआरआई यानी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूट में महिलाओं के प्रतिनिधित्व हेतु संवैधानिक प्रावधान क्या है? देखिए उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था, जिसमें क्या कहा गया कि आर्टिकल 243 के डी में देश भर में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में महिलाओं के लिए कम से कम एक तिहाई आरक्षण का आदेश देते हैं।
भाई एक तिहाई यानी कि तैंतीस परसेंट जो है वो महिलाओं के लिए सीट जो वहाँ पर रिजर्व रखी जाएंगी। मान लीजिए सौ है तो सौ में से तैंतीस परसेंट क्या होगी, महिलाओं के लिए वहाँ पर सीटें जो है वो रखी जाएंगी। अब यहाँ पर देखिए पचास परसेंट तक करने का आदेश है यहाँ पर, वो मतलब कर सकते हैं। जैसे कि आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, बिहार आदि कई राज्यों में उनसे संबंधित राज्य पंचायती राज अधिनियमों में इसे बढ़ाकर पचास प्रतिशत तक कर दिया गया है। एक साथ ही साथ एक और चीज बोली गई है, देखिए दो सौ तैंतालीस डी में यह भी प्रावधान है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में प्रत्येक स्तर पर तीन स्तर होते हैं, ठीक है, तीन स्तर होते हैं, ठीक है, जिला हो गया, आपने देखा होगा, आपने सुना है, तो तीनों स्तर पर क्या है कि सीटों का जो आरक्षण है उनके ऊपर भी वो लागू कर सकते हैं, आरक्षण की जो व्यवस्था है वो भी लागू कर सकते हैं कि तैंतीस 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 परसेंट जो वहाँ पर भी लागू कर दी गई। अब महिलाओं के लिए, अब देखिए और अगर कोई अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, उनके लिए भी आरक्षित करने का वहाँ पर प्रावधान दिया गया है। अब पीआरआई में यानी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है? क्या ये सब चीज़ें सरकार को नहीं दिखती हैं कि एक महिला जो एक तरीके से डमी के तौर पे वहाँ पे यूज़ की जा रही है, क्या वहाँ पर सरकार को नहीं दिखती? ऑब्वियसली सरकार को दिखती है। तो सरकार क्या कर रही है? तो सरकार जो है एक स्कीम लेके आती है, Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan R G S A दो हज़ार अठारह में इसमें इसको एक तरीके से लॉन्च किया गया था और ये इन्हेंस करती है जो पी आर आई है, यानी कि यानी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की जो कैपेसिटी है उनको बढ़ाने का, और साथ ही साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ इसको मतलब एक तरीके से लिंक किया गया है। टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए यहाँ पर क्या किया गया है कि महिलाओं को इंसेंटिवाइज भी किया जा रहा है। इसके अलावा एक जो है ग्राम पंचायत विकास योजना, इसमें दिशा निर्देश दिए गए हैं कि ये एक्चुअल में महिला सशक्तिकरण के लिए काम करती है। ये मुझे काफ़ी अच्छा पॉइंट लगा कि भाई देखिए इसमें क्या है कि जीपीडीपी के बजट, उनका जो योजना है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन है, उन पे निगरानी यानी मॉनिटरिंग है, उसमें महिलाओं का सक्रिय भागीदारी के साथ साथ जो सामान्य ग्राम सभाएं होती हैं वहाँ पर महिलाओं का सभाओं का आयोजन उनसे पहले करना, ये सब चीज़ें शामिल हैं। यानी महिलाओं को आगे लेके आना कि आप आइए, आप इन सब चीज़ में शामिल होइए, यहाँ पे ये योजना बन रही है, यहाँ पे ये बजट है, यहाँ पर ये स्कीम जो है वो इम्प्लीमेंट हो रही है, ये मॉनिटरिंग हो रही है, आप महिलाओं की सभा जो है वो आयोजित करिए, ये सब चीज़ें की जा रही हैं। वो तो महिलाओं को सशक्तिकरण के लिए काफ़ी अच्छा कदम है जो सरकार के द्वारा उठाया जा रहा है। अब आगे की राह क्या हो सकती है, ये देखिए महिला प्रतिनिधियों के लिए जो एक उनकी कैपेसिटी है उनको और उभारने के लिए उनको लीडरशिप प्रोग्राम जो है वो सब चीज़ें लागू करनी चाहिए। अब किसी भी महिला को आप जाते हैं गांव में तो आप उनसे ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं कि यार इसको तो बहुत कुछ आना चाहिए, इनकी लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। अरे नहीं हो सकती वहाँ पे, क्योंकि वो बहुत देखा जाए तो वो गाँव में ही रही हैं, वो घर के अंदर ही रही हैं, उनको बाहर कम ही निकली हैं, तो नहीं पता है चीज़ों को, उनकी पावर का कैसे यूज़ करना है। तो लीडरशिप क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए उनके लिए प्रोग्राम वहाँ पर लगाने चाहिए। महिला प्रतिनिधियों की भागीदारी और जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए ग्राम सभाओं की भूमिका और कार्य प्रणाली को मजबूत बनाना।
लैंगिक समानता और लोकतंत्र यानी डेमोक्रेटिक विषय के बारे में पुरुषों और महिलाओं के बीच जागरूकता और संवेदीकरण अभियान का आयोजन करना, महिला प्रतिनिधि को पर्याप्त वित्तीय और प्रशासनिक सहायता सुनिश्चित करना कि आपको एफिशिएंट तरीके से वहाँ पर फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेशन हेल्प जो है वहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। और इसके साथ साथ जो सरपंच-पतिवाद है या फिर प्रॉक्सी पॉलिटिक्स है, उनको कम करने के लिए, उनको रोकने के लिए, दंडित करने के लिए कानून और नीतियां बनाना, ये सब चीज़ें करनी बहुत ज़रूरी होंगी। देखिए, देश में कानून जो है वो बहुत अच्छे बनाए गए हैं, ऐसा नहीं है कि कानून नहीं बनाए गए, लेकिन कहीं ना कहीं कोई लूप होल निकल जाता है। जैसे आपके सामने ही है, आप देखें, आप गांव में जाके देखिए, एक महिला को तो सिर्फ एक तरीके से सरपंच बना के घर पे रख दिया जाता है, उसके बिहाफ पे काम जो है उसका पति कर रहा होता है। तो एक्चुअल में महिला को जो सशक्तिकरण या empower होना था वो तो हुई ही नहीं, जिस चीज़ के लिए उनको आगे लाना था वो चीज़ तो हो ही नहीं पा रही। जो 33% आरक्षण जो है वो महिलाओं के रखा गया था सीटों में, वो सब चीज़ें जो है व्यर्थ जा रही हैं। इन सब चीज़ों को रोकने के लिए कोई ना कोई कानून जो है वहाँ पर लाना आवश्यक है। उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है कि जो सरपंच-पतिवाद क्या होता है, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। खैर, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर भी कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this.